Hello and welcome to Basic Siksha. तो कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग बहुत दिनों से डिमांड कर रहे थे, सर सभी सब्जेक्ट के डिटेल वीडियो आ गए, आखिर कॉमर्स कब आएगा, सर BCom का सिलेबस कब आएगा, क्या BCom नहीं चलेगा? तो अगर आपने मेगा लॉन्च देखा होगा तो आपको पता चल ही गया होगा कि मैं आपको BCom पढ़ाने वाला हूं। अगर आपने नहीं देखा तो भी कोई बात नहीं, आपसे देखिए। मैं अपने बारे में मैं कुछ बता दूं, मेरा नाम है विशाल राय और मैं आपको यहाँ पे कॉमर्स से रिलेटेड यानी कि BCom CUET एनटीए जो कंडक्ट कराने जा रहा है BCom का एंट्रेंस एग्जाम CUET के लिए, उसके सब्जेक्ट के बारे में मैं आपसे डिस्कशन करूंगा, आपको गाइड करूंगा उसके लिए, ठीक है। तो आज हम लोग Accountancy के बारे में डिस्कस करेंगे, इसके आगे हम लोग बीएसटी और इकोनॉमिक्स में भी डील करेंगे। तो मैं ही आपको सब नहीं पढ़ाऊंगा, और भी कॉमर्स के एजुकेटर आपसे मिलेंगे और आपको अच्छे तरीके से गाइड करेंगे। तो हम लोग लेक्चर को स्टार्ट करें, Accountancy को समझना, Accountancy के सब्जेक्ट को समझना स्टार्ट करें, उससे पहले मैं आपको अपने बारे में बता दूं। मेरा नाम है विशाल राय, मैंने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से यानी BHU से BCom और एमकॉम किया है और मैंने दो बार एनटीए के द्वारा कंडक्ट किया जाने वाला एग्जाम यूजीसी नेट को क्वालिफाई किया है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि भैया मैं एनटीए से रूबरू हूँ, अच्छी तरीके से रूबरू हूँ। एनटीए आपसे किस तरीके से क्वेश्चन कर सकता है, आपको कहाँ ले जा सकता है, तो मैं वहां से आपको ला सकता हूँ, आपको वहां तक ले जा सकता हूँ, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और एक और चीज, कुछ बच्चे नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के होंगे, ठीक है, मैथ के होंगे या बीएस बायो होंगे या आर्ट के होंगे, उनका भी मन होगा कि कॉमर्स पढ़ना, ठीक है, तो उनको भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कुछ लोग उनके मन में ये होगा कि हमने बेसिक पढ़ा नहीं है तो क्या हम लोग कर सकते हैं। तो भैया इस चैनल का नाम है, इस प्लेटफॉर्म का नाम है Basic Siksha, ठीक है। तो क्या आप लोग समझते हैं Basic Siksha जब नाम है तो हम लोग बेसिक से लेकर आपको एडवांस लेवल यानी एनटीए लेवल तक लेकर जाएंगे। तो आप लोग आइए, एक दो क्लासेस अटेंड करिए, आपको खुद ही अंदाजा लग जाएगा कि यहाँ पे कैसे आपको गाइड किया जा रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं, नहीं लेना है। और सीबीएसई वालों जिसका सेकंड टर्म का एग्जाम है, आप भी एकदम बेफिक्र हो जाओ, तैयारी में लग जाओ। जो भी क्लास दिया जाएगा पहले आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा, हाँ ये क्लास है और आपको ज्वाइन करना है। और कोशिश ये किया जाएगा कि सीबीएसई के टर्म टू में जो भी चैप्टर हैं, जो भी चैप्टर आने वाले हैं, उनको पहले टारगेट किया जाए ताकि आपका रिवीजन भी अच्छे वे में चल सके। तो हम लोग आज डिस्कशन करेंगे Accountancy के बारे में पूरे अच्छे तरीके से, Accountancy में क्या आने वाला है, कहां कहां से क्वेश्चन उठ सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक एक चीज आगे बताता जा रहा हूं। आइए हम लोग देखते हैं Accountancy के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं, एक ओवरव्यू लेते हैं। पार्टनरशिप फर्म है, कंपनीज है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस है और एनपीओ है। एक तरीके से हम लोग चार पार्ट में इसको डिवाइड किया हम लोगों ने, ठीक है। तो Accountancy ऑफ पार्टनरशिप फर्म में क्या क्या मिलेगा आपको? फंडामेंटल मिलेगा, गुडविल उसका नेचर और वैल्यूएशन मिलेंगे, admission of partner, retirement, dissolution और इंसॉल्वेंसी। अभी हम लोग आगे और डिस्कशन डिटेल में करेंगे इसको, ये तो ओवरव्यू है, ठीक है। अकाउंटिंग फॉर कंपनीज, कंपनी में आपका वही पुराना शेयर कैपिटल, वही डिबेंचर, ठीक। फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस, इसमें मिलेंगे भैया आपको ratio analysis, cash flow statement, comparative statement और statement of profit and loss और बैलेंस शीट, जो उसके अंदर मेजर हेडिंग और सब हेडिंग है कि किसमें क्या आता है, जो वर्टिकल फॉर्म है उसको हम लोग अच्छे में देखेंगे। और आखिरी चैप्टर आपका आएगा एनपीओ, ठीक है। तो हम लोग सबको अच्छे वे में देखते हैं कि इन पर्टिकुलर चैप्टर में से कहां कहां से क्वेश्चन आपसे और किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग क्लासेस को अच्छे से फॉलो करिएगा। सैटरडे से मोस्ट प्रोबेबली सैटरडे से आपकी क्लासेस लगेंगी, पहला क्लासेस होंगी Accountancy की, ठीक है। तो आप लोग लगिए और करिए, ठीक। और मैं आपको बता दूं फंडामेंटल, फंडामेंटल में क्वेश्चन उठते हैं डीड से, ठीक, कि डीड होता क्या है, ठीक है, क्या डीड कंपलसरी है, डीड रिटर्न में होता है या ओरल में होता है, ये सब चीजें छोटी छोटी चीजें। और यहां से क्वेश्चन जरूर उठता है और उठेंगे ही उठेंगे कि भैया अगर डीड साइलेंट है, अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो क्या होता है, जो भी प्रोविजन है पार्टनरशिप एक्ट 1932 के वो एप्लीकेबल होते हैं, तो वो क्या है, तो उसको हम लोग अच्छे वे में देखेंगे। जैसे कि 6% इंटरेस्ट ऑन लोन वगैरह है, ये देना पड़ता है, बाकी चीजें नहीं देनी पड़ती है। प्रॉफिट जो है, प्रॉफिट एंड लॉस, उसको हम लोग इक्वली शेयर करते हैं। ये सब चीजें छोटी छोटी चीजें आएंगी, ठीक है, इसको हम लोग देखेंगे। उसके बाद आएगा profit and loss appropriation account क्या होता है। अब profit and loss appropriation account हम लोग डील करेंगे तो सर क्या इलेवेंथ के क्वेश्चन नहीं आएंगे, क्या इलेवेंथ से कुछ, कुछ भी नहीं आएगा? नहीं, इलेवेंथ से आएंगे, जो भी चीजें आएंगी उसको हम लोग डिस्कशन करेंगे। आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, जो भी इलेवेंथ के रेलेवेंट चीजें होंगी क्लासेस के दौरान आपको बताई जाएंगी, ठीक है। उसके बाद आपको गारंटी ऑफ प्रॉफिट। अब गारंटी ऑफ प्रॉफिट क्या होता है कि मान के चलिए तीन पार्टनर ए बी सी, ठीक है, ए और बी दोनों ने मिलकर सी को गारंटी दिया है कि भैया आपको कम से कम इतना प्रॉफिट मिलेगा, अगर आपको इतना प्रॉफिट नहीं मिलता है तो हम दोनों यानी कि ए बी मिलके आपको देंगे। तो इसमें निकालना होता है कि जो डिफिशियंसी होती है उसको आखिर कितना देना है, कौन कितना देगा। तो इससे रिलेटेड छोटे से क्वेश्चन आते हैं, उसको हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। अगला देखते हैं गुडविल। भैया गुडविल क्या होता है? गुडविल को सिंपल लैंग्वेज में देखा है तो रेपुटेशन होता है, किसी फॉर्म का रेपुटेशन। तो इससे भी क्वेश्चन आते हैं और न्यूमेरिकल इससे आते हैं और कुछ थियोरेटिकल पोर्शन भी आते हैं। तो इसको हम लोग देखेंगे छोटे छोटे न्यूमेरिकल कैसे बन सकते हैं। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना, चाहे कॉमर्स बैकग्राउंड वाला हो या नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड वाले हो। और एक और चीज मैं आपको बताते चलूं कि आपको नोट्स कैसे बनाना है, क्लास के, क्लासेस के दौरान मैं आपको बताऊंगा। अब ये ऑब्जेक्टिव पेपर है, ठीक है, तो आपको पूरा पैराग्राफ नहीं लिखना है, वन लाइनर टाइप का लिखना है कि हाँ आपका एग्जाम में वो आए चीजें और एग्जाम से पहले आप जल्दी से उसको रिवाइज कर सकें, ठीक है। गुडविल में किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, जो मेथड है गुडविल के तीन, एवरेज प्रॉफिट मेथड हो गया, सुपर प्रॉफिट हो गया और कैपिटलाइजेशन मेथड हो गया। इससे छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं, उसको हम लोग करेंगे। उसके बाद टाइप्स ऑफ गुडविल, गुडविल के कुछ टाइप हैं, जैसे कि सेल्फ जनरेटेड गुडविल हो गया या परचेज गुडविल हो गया या कुछ अदर टाइप है जूलॉजिकल बेसिस पे, जैसे कि कैट गुडविल हो गया, डॉग हो गया, रैट हो गया, इन सबको हम लोग अच्छे वे में करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग एडमिशन। एडमिशन ऑफ पार्टनरशिप से भी कुछ क्वेश्चन आते हैं, तो उसको भी हम लोग देखते हैं कहां कहां से आ सकते हैं, ठीक है।
तो एडमिशन में आते हैं सेक्रीफाइसिंग रेशियो से। Revaluation of assets and liability, अगर नया पार्टनर आता है तो जो एसेट और लायबिलिटी रीवैल्यू करते हैं तो उसमें क्या क्या चेंजेस आते हैं, तो उसको हम लोग देखेंगे अच्छे तरीके से। उसके बाद जो भी ऑलरेडी रिजर्व और एक्युमुलेटेड प्रॉफिट है उसका क्या ट्रीटमेंट होता है, गुडविल का क्या ट्रीटमेंट है, हम लोग उसको देखेंगे। छोटे छोटे क्वेश्चन यहाँ से उठ के आते हैं और हम लोग उसको देखेंगे, बिल्कुल भी नहीं घबराना है। Next, retirement and death of a partner, अगला चैप्टर है, इसमें भी वही सेम चीज, treatment of goodwill, profit sharing ratio, जो पार्टनर है उसका लोन अकाउंट, रिटायरिंग पार्टनर का लोन अकाउंट और preparation of deceased partner capital account, ये सब चीजें हैं, ठीक है, इसको भी हम लोग करेंगे। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे तो डिजोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फॉर्म, इसमें बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि डिजोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप क्या होता है और डिजोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फॉर्म क्या होता है। तो भैया अगर जिसको भी कंफ्यूजन है तो आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, आप लोग आइए क्लासेस करिए तो सब दूर हो जाएंगे। और एक और चीज इंपॉर्टेंट, रियलाइजेशन अकाउंट, रिवैल्यूएशन एडमिशन में और रियलाइजेशन इसमें, तो ये सब चीजों को ध्यान देना। और एक और चीज रेशियो जो कुछ होता है कि एडमिशन के टाइम किस रेशियो में क्या करना है, रिटायरमेंट के टाइम क्या करना है, वो सब हम लोग अच्छे वे में देखेंगे। रेशियो से या तो, अ, गेनिंग रेशियो हो गया, सेक्रीफाइसिंग रेशियो हो गया, न्यू रेशियो हो गया, इससे क्वेश्चन आने एकदम कंफर्म है, लिख के रख लीजिए, इससे क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, आते हैं, तो उसको भी हम लोग अच्छे वे में करेंगे। जिसको कंफ्यूजन है वहां से बिल्कुल निश्चिंत हो जाए, सब कंफ्यूजन दूर होने वाला है। और आगे बढ़े इंसॉल्वेंसी अकाउंट, तो बहुत सारे बच्चों ने इसको नहीं पढ़ा होगा, तो बहुत ईजी चैप्टर है, इसमें क्वेश्चन उठते हैं, गार्नर वर्सेस मरे जो रूल है, इसमें कि कैपिटल रेशियो में क्या करना है, इसको मैं बताऊंगा आगे क्लासेस के दौरान, तो आप लोग देखिएगा। अब आगे बढ़े हम लोग, पार्टनरशिप को देख लिया हम लोगों ने, अब बढ़ते हैं शेयर कैपिटल की तरफ, यानी कि अकाउंटिंग फॉर कंपनीज। अब कंपनीज में दो चैप्टर मेनली आते हैं, क्या, कैपिटल यानी कि शेयर कैपिटल और डिबेंचर। तो उसके अंदर किस किस जगह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे, उसको हम लोग डील करेंगे। आइए देखते हैं types of share capital, different तरीके के शेयर कैपिटल, ऑथराइज कैपिटल हो गया, सब्सक्राइब्ड हो गया, इश्यूड हो गया, ये सब आते हैं और कुछ लोगों को कंफ्यूजन होती है, सब दूर हो जाएगा। Issue of share forfeiture, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, फॉरफीचर एंड रीइश्यू, इससे न्यूमेरिकल क्वेश्चन आने ही आने हैं, इससे छोटे छोटे न्यूमेरिकल क्वेश्चन आने ही आने हैं, इसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो फॉरफीचर हो गया। एक होता है ESOP, employee stock option plan, यानी कि इसमें क्या होता है, इंप्लाई को कुछ प्रिविलेज मिलता है कि आप लोग पहले शेयर कुछ कम रेट पे खरीद सकते, इसको मैं बताऊंगा क्लासेस के दौरान। और एक होता है प्राइवेट प्लेसमेंट, यहाँ पे जो कंपनी है पब्लिक को डायरेक्टली इशू ना करे, किसी प्राइवेट कंपनियों को इशू करती है, इसके बारे में भी हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अब आगे हम लोग बढ़े तो यहाँ स्वेट इक्विटी शेयर क्या होता है ये मैं बताऊंगा आपको, और जो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व है इसका यूटिलाइजेशन कहां कहां होता है, तो इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो अब हम लोगों ने देख, क्या देख लिया, पार्टनरशिप के बारे में देख लिया, कहां कहां से क्वेश्चन बन सकते हैं, और कंपनी के बारे में भी देख लिया कि शेयर कैपिटल में क्या बन सकता है। अब हम देख बढ़ते हैं आगे डिबेंचर की तरफ। डिबेंचर में भी वही सेम चीजें हैं, टाइप्स पूछेंगे और उसके इशू और रिडेम्पशन, तो वहां से छोटे छोटे क्वेश्चन किस तरीके से बन सकते हैं, मेनली टाइप से बन सकते हैं, इसके काफी टाइप्स हैं, तो उससे क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं, तो वो मैं आपको बताऊंगा क्लासेस दौरान। तो भैया पार्टनरशिप पढ़ लिया, कंपनी पढ़ लिया, अब आगे बढ़े, बोलो हाँ सर बढ़िए, ठीक है, तो बढ़ते हैं। चलिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस, इसमें आपका वही सब रेशियो एनालिसिस हो गया, कैश फ्लो हो गया, ठीक है। अब कैश फ्लो रेशियो में डिफरेंट तरीके के जो रेशियो हैं, रेशियो में बहुत सारे रेशियो, प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो हो गया, उससे कुछ न्यूमेरिकल बनते हैं, एक्टिविटी रेशियो हो गया, शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी हो गया, लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी, बहुत सारे रेशियो हैं, तो जिससे कुछ थियोरेटिकल भी कॉन्सेप्ट उठते हैं और कुछ न्यूमेरिकल पोर्शन भी आते हैं। तो सबको हम लोग बहुत सिस्टमेटिक वे में अच्छे तरीके से करते हुए चलेंगे, ठीक। तो रेशियो आपका हो गया। Cash flow, cash flow statement, इसके जो तीन एक्टिविटी है, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग, इससे थ्योरेटिकल क्वेश्चन आते हैं, न्यूमेरिकल तो बहुत कम आते हैं, थियोरेटिकल क्वेश्चन ही इससे आता है, थियोरेटिकल ही जो पोर्शन है इससे उठेगा, तो उसको हम लोग अच्छे तरीके से देखेंगे। इसके बाद आगे बढ़े तो आखिरी जो चैप्टर है नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, जिसको आप लोग एनपीओ बोलते हैं, तो उससे कहां कहां से क्वेश्चन उठ सकते हैं, उससे बनता है जो रिसीट और पेमेंट अकाउंट है उससे बनते हैं, इनकम और एक्सपेंडिचर अकाउंट जो है यहां से बनते हैं, सब्सक्रिप्शन से छोटा सा न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ सकता है आपका, ध्यान दीजिएगा, सब्सक्रिप्शन से न्यूमेरिकल क्वेश्चन बन सकते हैं। और उसके बाद आखिरी देखें तो कॉस्ट ऑफ कंज्यूमर जो गुड्स है, यहां से भी न्यूमेरिकल आने के चांसेस हैं, ठीक है, न्यूमेरिकल। तो ये था भैया आपका अकाउंट। आपके अकाउंट को मैंने काफी अच्छे वे में एक्सप्लेन किया। अगर आपको फिर भी कोई डाउट रह गया है तो आप लोग के लिए कमेंट सेक्शन सिर्फ आप ही लोग के लिए खुला हुआ है, तो आप लोग आए और जो भी चीजें हैं, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो अच्छी अच्छी बातें बताइए, अगर आपको खराब लगी कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो आप लोग का सजेशन भी वेलकम है। और क्लासेस आपकी मोस्ट प्रोबेबली सैटरडे से लग सकती हैं और आपको पहले नोटिफाई किया जाएगा। और जैसे अकाउंट का डिटेल दिया गया आपको बीएसटी और इकोनॉमिक्स का भी डिटेल सिलेबस ऐसे ही आपके सामने आएंगे। तो मैंने सब कुछ बता दिया। हाँ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, स्टेटमेंट एनालिसिस में आपका कंपैरेटिव स्टेटमेंट एक बच गया, और जो शेड्यूल ऑफ चेंजेस है प्रॉफिट लॉस और बैलेंस शीट का कि, अ, हेड्स जो है और सब हेड्स हैं उससे भी क्वेश्चन बनते हैं, तो वो भी मैं आपको क्लासेस के दौरान बताऊंगा। और जो भी चीजें, जिसको जो भी दिक्कतें हैं भैया, जो भी प्रॉब्लम है आप लोग बताइए, उसका आपके सामने उसका निवारण लेकर आया जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी क्या नहीं होना है, परेशान नहीं होना है। नाम है Basic Siksha भैया, बेसिक से लेकर हम लोग एनटीए को फोड़ने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग एकदम तैयार हो जाइए, मैं आ रहा हूं आपके सामने सैटरडे को, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।